Gurgaon Municipal Corporation ने रिसेंटली एक डायरेक्टिव जारी किया है। शहर में मीट की दुकानें हर मंगलवार को बंद रहेंगी। मीडिया रिपोर्ट्स के हिसाब से ये फैसला हिंदू सेंटिमेंट्स का आदर करने के पर्पस से लिया गया है। Gurgaon Municipal Corporation ने मीट की दुकानों की एनुअल लाइसेंस फी भी दुगना कर दिया है। साथ ही रूल्स के वायलेशंस होने पर फाइन 10 गुना बढ़ा दिया गया है। गुड़गांव पहला शहर नहीं है हिंदुस्तान में जहां सप्ताह में एक दिन मीटलेस डे होता है। हर जगह वही कारण बताया जाता है, हिंदूज के sentiments should be respected. Asaduddin Owaisi बहुत कॉम्बैटिव पॉलिटिशियन हैं। काउंटर पोलराइजेशन या फिर रिएक्टिव सेक्टेरियनिज्म उनके फ्रीक्वेंट स्ट्रैटेजीज होते हैं। उन्होंने Gurgaon Municipal Corporation के फैसले के बाद बहुत ही नाटकीय तरीके से पूछा, अगर ट्यूसडेज को मीट की दुकानें बंद रहेंगी तो शराब की दुकानें फ्राइडेज को क्यों खुली रहती हैं? बात तो बस लॉजिकल है, सिर्फ मेजॉरिटी कम्युनिटी के रिलीजियस सेंटिमेंट्स का आदर क्यों होना चाहिए? Why not the minority community sensitivity too? कुछ सप्ताह पहले साउथ दिल्ली म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने एक दूसरा ऑर्डर इशू किया था। रेस्टोरेंट और मीट शॉप्स को अब प्रोमिनेंटली डिस्प्ले करना होगा। मीट जो सर्व हो रहा है या फिर बेचा जा रहा है, हलाल है या झटका। ये दोनों डेवलपमेंट्स एक लंबे पॉलिटिकल डिस्कोर्स से कनेक्टेड है। This politics over meat has contributed to sharper communal prejudices of Hindus towards the Muslims. इस मुद्दे पर बात करने के लिए आज हमारे साथ एक विशेष कार्यक्रम में हमारे साथ हैं नाज़िमा परवीन जी। वे समाजशास्त्री हैं और इनकी बहुत ही बेहतरीन किताब Contested Homelands Politics of Space and Identity अभी रिसेंटली पब्लिश हुई है। नाजिमा जी, हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। You know, आपकी जो किताब है, it basically talks about the evolution of living spaces on community lines, कि किस तरह से हमारे हर शहर में देखिए कहा जाता है कि वो मुसलमान मुस्लिम इलाका है।
जिस तरह से हमारी लकीरें खींची गई गई हैं कि हमारे रेजिडेंशियल कॉलोनीज में उसी तरह से डिविजन्स भी हो रहे हैं, हमेशा से रहे हैं। अपने पर्सनल प्रेफरेंसेस, हमारे खाने के तरीके, हम क्या खाते हैं क्या नहीं खाते हैं, एक पूरा का पूरा एक स्टीरियोटाइपिंग एक होता है। तो आपको क्या लगता है कि ये इतिहास में किस तरह से इवॉल्व हुआ है? आपने अपने किताब में बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताया कि किस तरह से कि एक समय था कि जब मोहल्ले बनते थे जाति के आधार पे और धीरे धीरे क्या है कि धार्मिक आधार पे मोहल्ले बढ़ते चले गए और एक पार्टीशन नहीं, पता नहीं कितने पार्टीशंस हिंदुस्तान में होते रहे। तो उसी तरह से खान पान, मीट, ये बहुत इंटीग्रल चीज़ें हैं जिससे स्टीरियोटाइपिंग भी होती है और डिविजन्स भी क्रिएट होते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया इस कार्यक्रम में मुझे बुलाने के लिए। और जो बात जो आपने मुद्दा यहाँ पर डिस्कस किया है वो बहुत ही अहम है और वो उसी राजनीति को दिखाता है जिसका अपने आप में एक इतिहास है, बहुत गहरा इतिहास है। मेरी किताब में जो सेंट्रल आर्ग्यूमेंट है वो एक्चुअली इसी चीज़ को लेकर आगे बढ़ता है, उसी में हिस्टोरिकल कॉन्टिन्यूटीज़ को देखने की कोशिश करता है कि कैसे आ, आ, गाय की राजनीति जो वहाँ से जो कॉलोनियल पीरियड से शुरू हुई वो किस तरह से धीरे धीरे जो आम ज़िंदगी से जुड़े हुए गोश्त खाने, गोश्त को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने, स्लॉटर हाउस और सबसे जुड़ जुड़ती चली गई। और उसी तरह से किस तरह वो जो एरियाज़ थे, जो कास्ट डिवाइडेड एरियाज़ थे, उनको एक रिलीजियस आइडेंटिटी मिली। तो इसका अगर हम इतिहास देखें और बिल्कुल शुरुआत से शुरू करें तो 1803 में जब कंपनी रूल दिल्ली में आया, उसके बाद क्योंकि यहाँ कोई सेट रूल्स नहीं था और एक एक अनडिवाइडेड अनस्पोकन रूल जो इस्टेब्लिश था वो रॉयल प्रोक्लेमेशन का था, जिसमें कि ये कहा गया था कि सेक्रीफिशियल काउ का स्लॉटर नहीं होगा बकरीद के टाइम पर।
जी। हम्म। हाँ, आपने किताब में जैसे बकरीद के समय बहादुर शाह ज़फ़र ऊँट का स्लॉटर करते थे, सैक्रिफाइस होता था उस समय।
जी। और ये पूरी तरह प्रोहिबिटेड था, किसी भी मुस्लिम को ये आज़ादी नहीं थी।
तो पूरा मुगल डायनेस्टी में शायद ऐसी ही प्रथा चली आ रही थी कि हाँ, बाबर के समय से कि गाय का सैक्रिफाइस ईद के समय नहीं होगा।
जी, उससे पहले बाबर के टाइम से। जी। हम्म।
लेकिन ब्रिटिश को ज़रूरत थी शायद उनके उसमें तो रेगुलर बीफ कंजम्पशन था ही।
हाँ, क्योंकि जिस समय में यहाँ पर एक बात बहुत इम्पोर्टेंट है कि जो मुद्दा शुरू हुआ वो सिर्फ सेक्रीफिशियल काउ को लेकर शुरू हुआ था, यानी रोज़मर्रा में आमतौर पर कटने वाली गाय या और दूसरे जानवर, उस पर कोई सवाल नहीं था।
जी।
लेकिन जैसे ही वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव नेगोशिएशन का हिस्सा बनता है कंपनी रूल के साथ, 1803 से लेकर अठारह सौ सत्तावन तक हम देखते हैं कि कई ऑर्डर्स इस तरह के आए जिन्होंने लगातार जो रॉयल प्रोक्लेमेशंस थे उनको नकारा। और उसकी एक वजह ये थी, आप ठीक कह रहे हैं कि जो छावनी थी, ब्रिटिश छावनी थी, ब्रिटिश आर्मी थी, जो अभी हम सिविल लाइंस जिसको एरिया कहते हैं, या ब्रिटिश छावनी थी, और ब्रिटिश आर्मी को बीफ की ज़रूरत थी।
जी।
तो अगर वो तीन दिन के लिए सप्लाई बंद हो जाती है तो उससे एक बहुत बड़ा भी क्रिएट हो जाता है, सप्लाई चेन रुक जाती है। तो उस चीज़ को मेंटेन करने के लिए उन्होंने लगातार रूल्स में रेगुलेशंस करते रहे, उसको रेगुलराइज करने की कोशिश की। अठारह सौ सत्तावन तक आते आते हम ये देखते हैं कि इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है अठारह सौ उनचास में जब कंपनी रूल पंजाब में इस्टेब्लिश हुआ अठारह सौ पैंतालीस तक आते आते, उसके बाद हम देखते हैं कि 1849 में actually a set of rules दिया गया, जिसमें पहली बार ये कहा गया कि स्लॉटर न सिर्फ गाय का बल्कि कोई भी स्लॉटर शहर के उन उन शहरों, गांवों या कस्बों के आसपास तीन तीन सौ किलोमीटर, तीन सौ मीटर के आसपास नहीं होगा जहाँ हिंदू मुस्लिम आबादी मिली जुली है या क्लोज प्रॉक्सिमिटी में रहती है।
मतलब तभी से लेके आइडेंटिफाई हो गया कि अगर हिंदू पास रहते तो वहाँ पे स्लॉटर या सैक्रिफाइस नहीं होगा।
जी जी, वहाँ नहीं होगा। दूसरी बात ये तय की गई कि जो मीट शॉप्स हैं उनके लिए एक स्पेसिफाइड स्पेस दिया जाएगा, जो कि शहर के बाहर होगा या अंदर होगा, वो उससे तय होगा।
तो इतिहास में मतलब मान लिया गया कि हिंदू जो है वेजिटेरियन है, मतलब कल्चरली वेजिटेरियन है। बेशक मतलब डेटा आज भी ये कहता है कि majority of Hindus are meat eaters of some kind or the other and मतलब ये तब से लेके मार्किंग हो गया कि मीट जो है वो गोश्त जो है वो मुसलमान और ईसाई लोग खाते हैं या फिर बाकी और धर्मों के लोग, और हिंदू लोग जो नहीं खाते हैं।
इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बताना चाहूँगी कि जब ब्रिटिशर्स यहाँ आए, चाहे वो कंपनी रूल था या बाद में, तो उसमें एक कंसल्टेटिव मैकेनिज्म उन्होंने शुरू किया because they needed, उनको एक ज़रूरत थी किसी से रिप्रेजेंटेटिव से बात करने की, कस्टमरी जो प्रैक्टिसेस थी भारत में उनको समझने के लिए, क्योंकि वो एक ख़ास परिवेश से आए थे, उनके लिए रिलीजियस आइडेंटिटी एक स्पेशल मार्कर थी। तो जो भी कंसल्टेटिव मैकेनिज्म के के दौरान जो भी community representative, so called representatives को चुना गया बातचीत के लिए, कोलैबोरेशन के लिए, वो सभी बहुत कन्फ्लिक्टिंग अपने ये नज़रियात बताते रहे कि कस्टमरी प्रैक्टिसेस को लेकर, जैसे गाय को लेकर रॉयल प्रोक्लेमेशन में जब ये बात थी कि वो नहीं होना चाहिए, ग्रेजुअली हम देखते हैं कि जो रूल्स और रेगुलेशंस उन्होंने लागू किए उसमें वो जैसे ही नेगोशिएशन में आया तो जो मुसलमान थे वो इस बात को आर्ग्यू करने लगे कि उनको पूरी आज़ादी होनी चाहिए हर तरह से बकरीद पर भी काटने के लिए। दूसरी तरफ जो हिंदू रिप्रेजेंटेटिव्स थे उन्होंने ये कहा कि ये हमारे रिलीजियस सेंसिटिविटी सेंसिटिविटीज़ की बात है, हिंदू संवेदनाओं की बात है और हम गाय की पूजा करते हैं।
उस पूरे पीरियड में हम देखते हैं वाकई कि self appointed you know guardians बन जाते हैं, हिंदुओं में भी और मुसलमानों में भी, क्योंकि वो अपने पॉलिटिकल आइडेंटिटी को सिक्योर करने के लिए ये लोग उनको आगे पॉलिटिकल फ्यूचर दिखता है। तो शायद इसी वजह से रहा होगा।
हाँ, उसमें पॉलिटिकल इंटरेस्ट शामिल थे अ, क्योंकि जो नया पावर स्ट्रक्चर बन रहा था उसके साथ में आपको एकोमोडेट होना है अपने इंटरेस्ट्स के।
ब्रिटिश अगर ने अपॉइंट किया है आपको अपनी कम्युनिटी की बात कहने के लिए तो आपको एक तरह से लीडरशिप स्टेटस मिल गई जो कि पहले रॉयल स्टेटस होती थी, अब रॉयल की रॉयल्टी के फेड आउट के बाद नए लोग अपने पॉलिटिकल एम्बिशंस को आर्टिकुलेट कर रहे होंगे क्या?
जी। हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो upper caste upper class sensitivities थी, जो रिलीजियस सेंसिटिविटीज़ थी, उनको एक ऑफिशियल या एडमिनिस्ट्रेटिव लैंग्वेज मिल गई।
जी। हाँ। जी।
तो इसी वजह से जो बाद में आपने कहा कि ये कैसे इस्टेब्लिश हुआ कि हिंदू वेजिटेरियन है, मुसलमान नॉन वेजिटेरियन है, तो उसका आधार ये, क्योंकि कस्टमरी कस्टमरी प्रैक्टिसेस को ही ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने आधार बनाया।
जी।
बाकी जो लीगल मैकेनिज्म है बाद में जो डेवलप होता है जब फॉर्मल तरीके से कॉलोनी कॉलोनी स्थापित हो जाती है, उसके बाद वो जो कस्टमरी प्रैक्टिसेस हैं उन्हीं को आधार बनाया गया, तो उन्हीं को लेकर बाद में कानून बनाए गए।
हम्म। हम्म। जी, थोड़ा सा आगे एक आपका एक आपका एक वाक्य मेरे दिमाग में हॉन्ट कर रहा है जो हम लोग जब बात कर रहे थे इस प्रोग्राम के पहले, कि एक तरह से आपने कहा कि cow was one of the prime causes of partition, politics of over cow, उसके से रिलेटेड। जब काउ की बात करें सिर्फ हम गाय की बात नहीं करें, लेकिन उससे जो मिला जुला जो पूरा एक इंडस्ट्री खड़ा है, गा, सिर्फ गाय नहीं और जानवर भी, बड़े जानवर छोटे जानवर, उससे पूरा एक पार्टीशन का कॉज। तो इसको जरा विस्तार से मुझे समझाएंगे कि आपने ये क्यों कहा था?
हाँ, उसको कहने का मेरा तात्पर्य ये था कि आ, जो आ, आपने जो बात कही कि हिंदू और मुस्लिम एरियाज़ के डिवीज़न की बात कही या जो मार्किंग की बात है, वो मार्किंग एक्चुअली कभी भी हमेशा से कुछ आबादी, कुछ इलाके मुसलमानों से आबाद थे, कुछ इलाके हिंदुओं से आबाद थे, पर वो कभी भी उस तरह से मार्क्ड आउट नहीं हुए, क्योंकि वो जो डिवीज़न था वो कास्ट और क्लास के एसोसिएशन पर बेस्ड था हमेशा से।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
सभी पुराने शहरों में ये एक पैटर्न रहा है। लेकिन जैसे ही गाय की बात आती है तो उसको लेकर उसका रेगुलराइजेशन होता है, ग्रेजुअली वो मीट के रेगुलराइजेशन से जुड़ जाता है, क्योंकि गाय को काटना सिर्फ मुद्दा नहीं रह जाता, वो कहाँ कटेगी, किन किसको अलाउड है, किन एरियाज़ में कटेगी, क्योंकि मुसलमान उसके they are habitual to be, these were the words जो लगातार उन पॉलिसीज़ में आते रहे, उन रेगुलेशंस में आते रहे।
हम्म। hmm.
People who are habitual in the habit of cow sacrifice, Muslim places, allowed only in Muslim places. और दूसरी इसमें जो बात इंपॉर्टेंट थी वो ये कि वो हिंदू सेंसिबिलिटीज़ को ऑफेंड नहीं करना चाहिए जब भी आप गाय को काटें या किसी भी जानवर को काटें। तो जब ये ऑफिशियल लैंग्वेज आपको मिलती है तो then you take the responsibility, specially after the nineteen sixties when municipalities were formed 1963 में, तो उनका एक ही काम बन गया कि किस तरह से मीट को रेगुलराइज किया जाए।
hmm. हम्म। राइट।
स्लॉटर ऑफ एनिमल्स और सेल और उसका जो सेल और उसका जो ट्रांसपोर्टेशन है तो वो कहाँ कटेगा स्लॉटर हाउस में, किस तरह से वो किन जगहों से गुजर कर, जी वो ठेलों पर किस तरह से जाएगा, कवर्ड होगा नहीं होगा, तो कवर्ड होना चाहिए ताकि वो किसी की सेंसिबिलिटीज़ को ऑफेंड ना करे।
सेल, राइट, फेरी वाले घूम के बेच सकते हैं या नहीं बेच सकते हैं।
दूसरा ये कि वो अगर बकरीद पर भी अगर वो अलाउड होता है तो वो सिर्फ मुस्लिम घरों में या मुस्लिम इलाकों में ही होगा।
हम्म।
तो इससे हम देखते हैं कि ग्रेजुअली ऑफिशियल लैंग्वेज में वो बात आती चली जाती है। तो ऐसा नहीं है कि लोग मूव कर रहे हैं, लोग मूव नहीं कर रहे हैं एक एरिया से दूसरे एरिया में, बट जो एरियाज़ ऑलरेडी हैं जो कि कास्ट डिवाइडेड हैं, उनको रिलीजियस आइडेंटिटी ऑफिशियली दी जाती है। तो वो गाय को, इसीलिए मैंने कहा कि गाय के रेगुलेशन से लेकर वो जो शुरू हुआ है स्पेस का डिवीज़न, वो बाद में हम देखते हैं कि जैसे ही ये जो ये जो इलाके हैं वो पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूएंसी बनते हैं तो उनको एक राजनीतिक पहचान मिल जाती है।
वो तो खैर पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूंसी तो पहले इलेक्शन से ही हो जाता है कि इवन जो प्रोमिनेंट जो नेशनलिस्ट हमारे जो मुसलमान नेता थे उनको कांग्रेस पार्टी भी सिर्फ उन्हीं कॉन्स्टिट्यूंसी से चुनाव लड़वाते थे जहां एक साइजेबल नंबर ऑफ मुस्लिम्स हैं।
1883 में जी हम्म।
मौलाना आज़ाद को ही देखिए, मतलब उन्नीस सौ बावन के चुनाव में उनको रामपुर भेजा गया, उनको किसी और कॉन्स्टिट्यूंसी से नहीं लड़ाया गया कि जहाँ पे मुसलमान कम थे। मुझे एक चीज़ पूछना है आपसे, you know contemporary period में हम लोग बात करें, हमेशा ये गुड़गांव की बात करें, हम लोग दिल्ली की बात करें, ये एक तरह से एक स्टिग्मेटाइजेशन के फॉर्म पे मैं देखता हूँ कि मतलब आप झटका हलाल, सडनली मतलब आप एक कम्युनिटी को अचानक बोल रहे हैं कि आपको अवेयर हो जाना चाहिए कि आप झटका खा रहे हैं, आप हलाल खा रहे हैं, अगर आप हलाल खाते आए हैं तो आप अपने धर्म के खिलाफ, ये बेसिकली टारगेटेड है हिंदू कंज्यूमर के लिए जिसको बोला जा रहा है कि आप हलाल नहीं खाइए। तो एक स्टिग्मेटाइजेशन का फॉर्म है। इसी के साथ साथ क्या हमको देखने को मिलता है कि एक कैटेगराइजेशन होती है सो कॉल्ड नॉन वेजिटेरियन खाने की हिंदुस्तान में, good non vegetarian and bad non vegetarian. Good non vegetarian में आएगा मछली आएगा, छोटे जानवर आएंगे, मुर्गे मुर्गे आएंगे, चिड़िया खाते हैं, मतलब हिंदू कम्युनिटीज़ में बहुत जगह हिंदू क्या सार, सारे लोग खाते हैं, इवन हिंदूज ईट, जिसको मटन बोलते हैं, मतलब गोट या फिर शीप, उसको खाना। और एक होता है बैड नॉन वेजिटेरियन जो है बड़े का मीट, काउ स्लॉटर तो अब हिंदुस्तान में केरल, बंगाल और नॉर्थ ईस्ट के कुछ स्टेट्स को अलावा उसके अलावा होते नहीं है, स्टेट के अंतर्गत आते हैं। बाकी जगह भैंस कटता है, लेकिन उसको भी कैटेगराइज करके मुसलमान इलाकों में, सो कॉल्ड मुस्लिम इलाकों में आपने रिस्ट्रिक्ट करके रख दिया है। तो ये किस किस तरह से इवॉल्व होता है, good vegetarian, good non vegetarian and bad non vegetarian, ये इतिहास में कहाँ से देखने को मिलता है? और जो सो कॉल्ड बड़े की राजनीति जो है उसमें भी एक सर्टन आपको इतिहास में जरूर दिखा होगा, किताब में भी आपने इसके मेंशन किए हैं।
इसमें जो आपने ये बात कही, एक तो दो बातें हैं, एक तो हलाल और झटका का डिवीज़न है, दूसरा ये है कि जो बड़े का गोश्त है, तो <clears throat> बड़े का गोश्त
जी जी बिल्कुल।
उसकी एक कहानी उस तरह से है, मतलब अगर हम उसको इतिहास में जाकर देखें तो हम ये देखते हैं कि जैसे मैंने बताया कि किस तरह से वो गाय से एक सेक्रीफिशियल काउ के स्लॉटर से लेकर मीट तक पहुंचता है।
हम्म।
और जब वो मीट तक पहुंचता है तो उसमें ये डिवीज़न होता है कि जो मीट शॉप्स हैं वो सिर्फ मुस्लिम डोमिनेटेड इलाकों तक ही महदूद रहेंगे, वो हिंदू इलाकों से उनको रिमूव कर दिया जाएगा या शिफ्ट कर दिया जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो जब ये बात आती है तो इसमें आ, आ, और उस वक्त तक आज़ादी से पहले तक ये चीज़ इतना प्रोमिनेंटली नहीं आती, बड़े का गोश्त की जो बात है। बड़े का गोश्त की बात आती है उसके बाद, मतलब आज़ादी के टाइम पर जो कॉन्स्टिट्यूशनल डिबेट्स हैं उसमें हमें पता चलता है कि कैसे गाय एक बार फिर एक पॉलिटिकल, एक बहुत स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल सिंबल के तौर पर उभरती है और उसमें ये बात की जाती है कि
हम्म। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में डिबेट्स होते हैं, लोकसभा में डिबेट होता है,
जी, बाद में लोकसभा में डिबेट होता है और वो डिबेट हम देखते हैं कि वो एक केंद्रीय कानून, एक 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 जैसा कानून लाने की बात करते हैं कि पूरे देश में उस तरह से।
बट अभी भी कॉन्स्टेंटली डिमांड होती रहती है।
जी। अ, तो जो बड़े के गोश्त की बात है वो अ, जो एटीन नाइनटीन थर्टीन में जो फर्स्ट बायलॉज आए हैं म्यूनिसिपैलिटी के, उसमें ये बहुत क्लियरली ये कहा जाता है कि जो मीट का बिजनेस है वो बहुत ऑफेंसिव ट्रेड है, वो ऑफेंसिव ट्रेड की कैटेगरी में आ जाता है ऑफिशियली।
तो ऑफिशियली ये वर्ड ऑफेंसिव इस्तेमाल होता है।
जी जी। और सारे और बहुत सारे कमर्शियल जो वेंचर्स हैं उनके साथ में ये भी आता है। तो वही जो बायलॉज हैं वो एटीन फिफ्टी नाइनटीन फिफ्टी वन में जो म्यूनिसिपल म्यूनिसिपल कमेटी है वो उनको इख्तियार करती है और बाद में वो 1857 में रिवाइज होकर मेट्रोपॉलिटन काउंसिल के बायलॉज बन जाते हैं। तो उन बायलॉज में बहुत स्पेसिफिकली ये कहा जाता है कि जो आ, मीट है उसमें चाहे वो हॉकिंग हो, ठेलों पर बेचा जाए या फिर वो आ, उसका स्लॉटर हो या मीट शॉप्स हो, वो स्पेसिफिकली मुस्लिम इलाकों में रहेगा। वो हिंदू इलाकों में ये नहीं कहा जाता कि हिंदू इलाकों में नहीं रहेगा, पर वो स्पेसिफिकली ही मुस्लिम इलाकों में रहेगा। और उसमें इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो फ़िश है वो उससे एक्सेप्टेड, उसको एग्जेम्पशन है, यानी उसको आप हॉकिंग भी कर सकते हैं, आप ठेलों पर बेच सकते हैं, आप हिंदू इलाकों में भी और मुस्लिम इलाकों में भी। तो ग्रेजुअली क्या होता है, सेवेंटीज़ के बाद तक आते आते, सेवेंटीज़ तक आते आते जैसे ही चिकन एक नया प्रोडक्ट के तौर पर एक पोल्ट्री इंडस्ट्री शुरू होती है और मटन उसके साथ में जुड़ जाता है, तो हम ये देखते हैं कि जो शहरी मिडिल क्लास सेंसिटिविटीज़ हैं उनमें जो, इसीलिए मैं इसको कहती हूँ कि ये पार्शियल वेजिटेरियनिज्म है।
बिल्कुल, पोल्ट्री इंडस्ट्री शुरू होगी।
तो पार्शियल वेजिटेरियनिज्म का मतलब ये है कि आप एक तरह का खाते हैं, एक तरह का नहीं खाते हैं।
जी।
तो उससे क्या होता है कि ग्रेजुअली जो बड़े का गोश्त है वो एक lower caste lower class communities, जिसमें कि मुसलमान भी शामिल हैं, क्रिश्चियन कम्युनिटीज़ भी शामिल हैं, हिंदू कास्ट कम्युनिटीज़ भी शामिल हैं, उन सब का एक वो बन जाता है।
जी। जैसे पोक, जैसे पोक पोक भी जो है हिंदुओं में बेसिकली लोअर कास्ट के लोग खाते हैं हिंदुस्तान में।
जी। जी, जी। तो ग्रेजुअली हम देखते हैं कि मीट की अपनी एक कास्ट और क्लास है, जिसमें कि जो मटन है, फ़िश है या पोल्ट्री है, वो अपने आप में एक एक तबके के लोग उसको एक्सेप्ट करते हैं।
जी। जी। महंगा भी ज़्यादा है इसकी वजह से।
महंगा भी ज़्यादा है और वो आप देखते हैं कि चिकन की दुकानें कहीं भी हैं, वो कहीं भी काट सकते हैं, कहीं भी बेच सकते हैं, तो उस पर कोई पाबंदी नहीं। लेकिन आज तक भी म्यूनिसिपल मार्केट में भी आपको बीफ की दुकानें नहीं मिलेंगी।
हम्म। वो खरीदना है आपको तो आपको सो कॉल्ड मुस्लिम इलाकों में जाना पड़ेगा।
हाँ। हाँ, unless it is densely populated Muslim area.
हाँ देखने को
दूसरी बात जो झटका और हलाल से रिलेटेड थी, ये जो टर्म है ये इसकी भी अपने आप में एक राजनीति है।
जी। जी।
मतलब झटका जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में डिबेट्स हुई और बाद में जो लोकसभा और राज्यसभा में जो डिबेट्स हुई हैं, जिसमें कि लगातार ये कहा गया कि काउ स्लॉटर को पूरी तरह से बंद होना चाहिए जी, कि उसमें ये हलाल जो है वो ज़्यादा बारबेरिक है, उसमें जानवर को तड़पने के लिए छोड़ दिया जाता है।
हलाल is more barbaric than झटका। हाँ।
अच्छा, ये हलाल आखिर है क्या?
हाँ।
तो ये सवाल आता है। तो हलाल एक्चुअली एक तो हलाल का मतलब जो इस्लामिक फ़िलासफ़ी है उसमें ये कि जायज़, जो आपके लिए जायज़ है आप वो करें।
जी।
तो उसमें एक पर्टिकुलर कैटेगरी ऑफ एनिमल है, आप खा सकते हैं और बाकी नहीं खा सकते, जैसे पोर्क उसमें नहीं आता।
प्रोसेस है। हाँ। ओके। हाँ।
दूसरा जो हलाल है वो एक प्रैक्टिस है कि आप उसको किस तरह काटेंगे।
The mode of sacrifice और the mode of slaughter.
ji, Mode of slaughter ना, जो, जो कुरैशी कम्युनिटी है और जो मुसलमान हैं वो लार्जली ये बिलीव करते हैं कि जब आप उस तरीके से किसी भी एनिमल को स्लॉटर करते हैं तो उसका जो पूरा ब्लड है बॉडी का वो निकल जाता है, जिससे वो कंटेमिनेट नहीं होता और उसको आप लंबे समय तक रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं।
हाँ। हाँ। राइट। जी। जी।
जो हलाल जिसको ये लोग ये करने की कोशिश कर रहे हैं, ये इस्लामिक वे है, there is no doubt, इस्लामिक तरीका है, क्योंकि उसके कंट्री झटका हमेशा रखा जाता है।
हाँ बिल्कुल। लेकिन हिंदुओं में ये कोई मतलब अब इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, अब फोर्स करने की कोशिश हो रही है कि आपको सिर्फ झटका ही खाना चाहिए, लेकिन हमको इतिहास में इतना ज़्यादा इंसिस्टेंस नहीं दिखाई देता।
वो इसलिए नहीं दिखता कि दिल्ली में ज़्यादातर जो मीट है उसमें झटका की डिमांड बहुत कम है, हलाल की डिमांड ज़्यादा है।
हाँ। बहुत कम है।
जो नॉन मुस्लिम जो जी जी जो नॉन हाँ जो non Muslim meat eating communities हैं वो भी हलाल गोश्त को ज़्यादा प्रेफर करती हैं।
सिर्फ दिल्ली में नहीं, पूरे नॉर्थ इंडिया में देखने को मिलता है कि झटका की डिमांड है। हम्म।
शायद उसकी एक वजह यह है कि झटका की डिमांड कम होने की वजह से उसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा होता है।
क्या आपको लगता है कि ये जो हलाल प्रोसेस को एक तरह से जो डेनिग्रेट किया जा रहा है, ये एक तरह से बेसिकली कम्युनिटी को एक लेबल देने की कोशिश है, हिंदू प्रेजुडिस टुवर्ड्स मुस्लिम्स को इंक्रीज करने की कोशिश?
जी। जी। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। इसीलिए मैंने कहा कि इसकी अपनी एक राजनीति है। तो अभी भी अगर हम देखें तो आ, मतलब 2014 के बाद से जो गाय की राजनीति या मीट की राजनीति है उसके कुछ बहुत इंपॉर्टेंट आयाम हैं, उसके चार बहुत इंपॉर्टेंट आयाम हैं। एक, अब आ, उससे पहले तक जो एक कॉमन लॉ की बात होती थी वो बिल्कुल डिसअपियर हो गई है। अब जबकि BJP पावर में है और वो चाहें तो कभी भी कोई भी लॉ ला सकती हैं, लेकिन जो एक कॉमन लॉ को काउ स्लॉटर की बात थी वो पूरी तरह से ख़त्म हो गई है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो काउ है या मीट है उसका कमोडिफिकेशन हो गया है, काउ का ख़ास करके।
हम्म।
कमोडिफिकेशन इस तरह से ये है कि वो काउ अपने आप में एक ब्रांड बन गई है, जहाँ पर कि काउ यूरिन और काउ डंग का अपने आप में एक स्टेटस है। ऐसा नहीं है कि वो पहले अवेलेबल नहीं था, पर हम देखते हैं कि ये जो राजनीति है उसमें उसमें नए नए आयाम लगातार जुड़ते रहेंगे। तीसरी जो इम्पोर्टेंट बात है, ये अब हिंदू संवेदनाओं से कहीं ज़्यादा बड़ी चीज़ बन गई। तो अब ये इसको इस तरह से पोज किया जा रहा है कि ये सिविलाइजेशनल कन्फ्लिक्ट का एक बहुत इंपॉर्टेंट सिंबल है, जो कि हिंदू और मुसलमानों के बीच में सदियों से रहा है। तो ये ये एक बात है। और जो इसमें एक इंपॉर्टेंट बात है कि इसका इंस्टीट्यूशनलाइजेशन हो गया है। तो ये जो नई बातें आ रही हैं, या जो आपने अभी शुरू में इंट्रोड्यूस करते वक्त ये बताया कि मंगलवार वाली बात, तो मंगलवार वाली बात नई नहीं है, उसको कुरैशी कम्युनिटी हमेशा से फॉलो भी करती रही है।
हम्म। नहीं, बहुत पुरानी मेरे बचपन में मेरे को याद है।
और अगर आप किसी बुचर से जाकर पूछें, किसी मुसलमान बुचर से भी अगर पूछें कि आपको इससे कोई परेशानी तो नहीं, तो वो आपको जवाब देंगे कि हमें कोई परेशानी नहीं है।
हम्म।
क्यों?
समस्या क्या है कि पोस्ट लिबरलाइजेशन मार्केट में तो मीटलेस डे है ही नहीं कोई।
हाँ।
आप कहीं पे भी जा सकते हैं और किसी भी सुपर स्टोर में जाके आप किसी भी दिन किसी भी घंटे में जाके आप खरीद के आ सकते हैं। ट्वेंटी फोर आवर स्टोर्स हैं, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन खुले हुए हैं, तो आप कभी भी जाके परचेज कर सकते हैं। तो एक तरह से जो प्रैक्टिस था तो उसके ऊपर ध्यान देना चाहिए कि इसको एलिमिनेट करना चाहिए, ना कि नए एरियाज में इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। मतलब हम लोग तो और रेट्रोग्रेड कदम ले रहे हैं।
जी नहीं, उसी की वजह से, क्योंकि राजनीति लगातार उससे जुड़ी हुई है, तो उस वजह से हुआ ये है कि मीट इंडस्ट्री जो कि अपने आप में बहुत लिक्रेटिव है, उसमें इम्प्रूव इम्प्रूवमेंट की बात कभी नहीं हुई।
जी। जी।
तो या तो उसको शट डाउन करने की बात होती है, या फिर उसको पूरी तरह से उसमें इस तरह की राजनीतिक नई नई आयाम उसमें जोड़ दिए जाते हैं।
हम्म। मैं एक जगह जगह देखा था कि मीट एक्सपोर्ट्स को लेके बहुत अर्ली डेज से हमको रिकग्निशन मिलती है सरकार के समय उसमें कि मीट एक्सपोर्ट एक बहुत ल्यूक्रेटिव बिजनेस है, खासतौर से गल्फ कंट्रीज़ में, और वो ऑब्वियसली बफेलो या फिर काउ, जहाँ जहाँ काउ स्लॉटर होता था वहाँ से जाने का, तो उसका एक लंबा ट्रेडिशन रहा है जो कि आज भी देखने को मिलता है। मतलब Gujarat is one of the largest exporters of beef in the in the in the country. तो uh, ये एक डबल डुअलिटी नहीं देखने को आप मिलता आपको कि एक तरह से तो एक्सपोर्ट आप प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन डोमेस्टिक मार्केट में आप कंजम्पशन को बिल्कुल रेस्ट्रिक्ट करके रखे और स्टिग्मेटाइज कर रहे हैं।
देखिए, उसका एक वजह जो मुझे नज़र आती है, जो मैं देख पाती हूँ, वो ये है कि सेवेंटीज़ तक आते आते जब मिडिल ईस्टर्न गल्फ कंट्रीज़ में जिस तरह से आ, ये हुआ और एक्सपोर्ट की डिमांड बढ़ी, मीट की डिमांड बढ़ी, तो उस वक्त में उनकी जो रिक्वायरमेंट है वो हलाल मीट के लिए है, वो स्ट्रिक्टली हलाल मीट की रिक्वायरमेंट है।
हम्म। बिल्कुल।
तो उसमें ये हुआ कि जो मुस्लिम कुरैशी बिरादरी थी वो बहुत ज़्यादा फ्लो उसने बहुत ज़्यादा फ्लोरिश किया। हालांकि ऐसा नहीं है कि जो ऑक्सिलरी इंडस्ट्रीज़ जो मीट इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है दूसरी, उनमें डेवलपमेंट नहीं हुआ, क्योंकि इंडियन लेदर की क्वालिटी की वजह से वो भी डेवलप हुई हैं साथ साथ। लेकिन ग्रेजुअली हुआ ये कि जो कुरैशी बरादरी है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गई। और हमेशा आप देखें कि इस तरह की कम्युनल राजनीति के पीछे एक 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 इकोनॉमिक जो आयाम है, जो अर्थशास्त्रीय आयाम है, वो हमेशा जुड़ा रहता है।
पॉलिटिकली भी हो गए वो लोग।
तो अभी जो ये है तो उसमें, और अभी भी अगर आप देखें तो जो बिग प्लेयर्स हैं इसमें मीट इंडस्ट्री में, वो ज़्यादातर नॉन मुस्लिम्स हैं। लेकिन ये एक तरह का एक ये है कि एक तो जो जो कमर्शियलाइजेशन है मीट का, जो इंटरनेशनलाइजेशन हुआ है इस मार्केट का, उसके साथ में ये भी इम्पोर्टेंट है कि जो छोटे काम करने वाले जो आम आम तौर पर डेली वेज वर्कर्स हैं जो कि स्लॉटर में जुड़े हुए हैं, कहीं ना कहीं उनसे छीनकर उसको प्राइवेटाइज करने का ज़्यादा एक ये मुझे लगता है कि उसको किस तरह प्राइवेटाइज किया जाए, उसको किसी तरह सेंट्रलाइज किया जाए कि उसमें प्राइवेट इंटरेस्ट को एक जगह मिल सके।
हम लोग जब भी बात करते हैं, आजकल खास तौर से बहुत कम्युनल पोलराइजेशन हो रहा है, नए नए मुद्दे सुनने को मिलती हैं। लव जिहाद एक नया एक टॉकिंग पॉइंट है जिसको बात इशू किया, इसको यूज़ किया जाता है पोलराइजेशन, और पूरी तरह से एक जो कहते हैं demonisation of the minority community हर कदम पे देखने को मिलता है। जब भी हम इतिहास की बात करते हैं, इतिहासकारों से बात करते हैं, तो एक पर्टिकुलर इंसिडेंट के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। वो है the issue revolving Sikandar Bakht and his marriage. Sikandar Bakht जो पहले कांग्रेस के नेता होते थे, उसके बाद BJP जब 1980 में बनी तो वो उनके फाउंडिंग मेंबर्स में से थे और उसके बाद BJP में काफ़ी सीनियर पोजीशंस में पहुँचे, गवर्नर भी हुए और मंत्री भी रहे पहले। तो वो पूरा एपिसोड को जरा रिक्रिएट करेंगे हमारे दर्शकों के लिए on a lighter note. It is, I say lighter note because I find it extremely ironic in today's politics.
जी। आ, सिकंदर बख्त, जैसे कि आपने पढ़ा होगा कि वो कुरैशी बरादरी को बिलोंग करते थे और उस वक्त में उन्होंने एक जो पार्टीशन विक्टिम की, पढ़े लिखे थे, पार्टीशन विक्टिम जो एक फैमिली थी उनकी लड़की से उनकी शादी हो गई।
जी। पढ़े लिखे थे। हाँ, हाँ। जी। जी।
तो उस वक्त में थोड़ा सा ये कल्चर था कि इस तरह की इंटर रिलीजियस मैरिजेस को बहुत, जी वो हिंदू थी, वो हिंदू थी और उस तरह की इंटर रिलीजियस मैरिजेस को बहुत ज़्यादा
हिंदू थी वो, हिंदू हाँ, हाँ। तो आज के डेफिनेशन में कि शायद हिंदुस्तान के पहले लव जिहादी थे।
मतलब रेस्पेक्ट दी जाती थी। जी। <laughs> हाँ, ऐसा कहा जा सकता है कि वो पहले, जी जी बिल्कुल।
आज आज के डेफिनेशंस में। और उसको लेके बहुत प्रोटेस्ट हुआ था, हिंदू महासभा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, मेरे ख्याल से उनके एक्टिविस्ट ने उनके घर के बाहर बहुत
हम्म। जी। बहुत ज़्यादा उसके बाद हंगामा हुआ। इनफैक्ट उसके बाद जो कुरैशी कम्युनिटी है वो एक टारगेट, प्राइम टारगेट बन गई उस तरह के कम्युनल वायलेंस का।
मीट भी, उनके मीट ईटिंग और उनके मीट बिजनेस पे भी इफेक्ट हुआ था।
जी। बहुत ज़्यादा मतलब दंगे हुए, मतलब अगर आप देखें तो जामा मस्जिद के बाहर कई विस्फोट भी हुए दो बावन और तिरपन के दौरान में।
हम्म। हाँ, बाप।
और उसके बाद जो मीट शॉप्स थी वो उनका इंस्पेक्शन या उनको कहीं भी अगर वो किसी लार्जली हिंदू डोमिनेटेड इलाके के किसी मुस्लिम पॉकेट में भी अगर कोई शॉप है तो वो उनके ऊपर इंस्पेक्शंस लगातार हो रहे हैं या ये सब हो रहे हैं।
हम्म।
उनके जो औज़ार हैं वो कॉन्फिस्केट किए जाते थे, पुलिस ने, पुलिस हैरेसमेंट उनका बढ़ गया।
हम्म। हम्म।
और जो हम देखते हैं बाद में तिहत्तर और नाइनटीन सेवेंटी टू और नाइनटीन सेवेंटी फोर में दो दंगे हुए थे, तो वो जो दंगे हैं वो भी स्पेसिफिकली कुरैशी कम्युनिटी को टारगेट करके किए गए थे। तो उसमें जो आ, मतलब जो एकेडमिक वर्क्स उस वक्त का आता है जो कि हिंदू मुसलमान रिलेशनशिप के को लेकर है, उसमें शालिना मेहता का एक काम है जो ये बताती हैं कि कैसे आ, जैसे ही ग्रेजुअली जो कुरैशी बिरादरी है वो धीरे धीरे मजबूत होनी शुरू हुई तो उन्होंने मार्केट्स दुकानें खरीदनी शुरू कर दी, मकान खरीदने शुरू कर दिए उन उस एरिया में जो कसाबपुरा एरिया है।
हम्म।
तो उसकी वजह से क्या हुआ कि एक इकोनॉमिक कंपटीशन वाली एक स्टेज आ गई। तो बाद में सिकंदर बख्त का जो वाक़या है उसके बाद ये होता है कि वो सेवेंटी सेवन तक आते आते जनता पार्टी के साथ में भी वो आ गए।
हम्म।
और उसके बाद आ, एक लैंड को लेकर जो कि स्लाटर ईदगाह स्लाटर हाउस से जुड़ा हुआ लैंड था, और वहाँ पर उन्होंने प्रपोज़ किया कि यहाँ एनिमल जो ये मंडी बना दी जाए जानवरों को बेचने के लिए।
जी।
लेकिन फिर बाद में उस पर टसल हुआ और RSS ने वहाँ पर एक स्कूल बना दिया जो कि सनातन धर्म से रिलेटेड एक स्कूल है।
जी जी।
तो वो बना। फिर उसके बाद वहीं पर स्लॉटर हाउस की दीवार के साथ में ही एक मंदिर भी बना दिया गया।
बेसिकली जो है कि जहाँ जहाँ पे देखिए, पहले ईदगाह दिल्ली में जो ईदगाह स्लॉटर हाउस था वो वहाँ पे बनाया गया जहाँ शहर ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन उसके बाद शहर बन गया और वो शहर it became a mix community, mixed locality. तो हम ये देख पा रहे हैं आपसे बातचीत करके कि जो आज जो Gurgaon Municipal Corporation का जो फैसला है of adding a meatless day, या फिर जो दिल्ली म्यूनिसिपल कमेटी करने की कोशिश करी कि जी आप बड़े बड़े बैनर लगा दीजिए, हलाल है या झटका है, मतलब हर कदम पे आपको एहसास दिया दिलाया जा रहा है जो हिंदू कंज्यूमर है कि आप मॉरली इनकरेक्ट चीज़ का सेवन कर रहे हैं, अगर आप कर रहे हैं तो आप गलत कर रहे हैं और उसके साथ कनेक्टेड है कि आप मतलब एक एंटी नेशनल फोर्सेस को आप शायद उसकी मदद कर रहे हैं। तो लेकिन ये डिबेट को एक वायलेंट टर्न भी दिया जा रहा है, लेकिन इसके रूट्स हम लोगों ने आज इतिहास में देखे काफ़ी डीप हैं और एक सर्टन पॉलिटिकल प्रोसेस बहुत लंबे समय से चला आ रहा है। नाजिमा जी, आ, हमारे साथ स्टूडियो में आने का मतलब बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत लंबे समय के बाद हमने स्टूडियो में किसी से बातचीत की है, कोविड पैंडेमिक की वजह से लॉकडाउन चल रहा है। आपके साथ बात करके बहुत ही अच्छा लगा, धन्यवाद। और आपकी किताब के लिए best best of luck. Thank you so much.
Thank you very much and thank you for inviting me here.
तो ये रही मीट की राजनीति की बात। हलाल हो या झटका हो, सोमवार को दुकान बंद रहे या मंगलवार को, यूं तो हर दिन भगवान का होता है। मेरे ख्याल से आप सब एग्री करेंगे कि बेस्ट है कंज्यूमर पे छोड़ दिया जाए कि वो किस दिन मीट खरीदना चाहता है या किस तरह से कटा हुआ मीट को खाना चाहता है। धन्यवाद।